इस वीडियो में हमारे पास एक क्वेश्चन है, हमने इसे इंटीग्रेट करना है, तो एज ऑलवेज हम इसको इस तरह से लिख देंगे, लेट I इक्वल्स टू। अब यहाँ पर हमें करना क्या है, ये जो क्वेश्चन यहाँ पर है, ये जो फंक्शन आप देख रहे हैं, इसको हमने ऐसी फॉर्म में कन्वर्ट करना है जिससे हम डायरेक्ट फॉर्मूला अप्लाई कर सकें। उसके लिए क्या करना होता है, डिनोमिनेटर जो है उसको हमें परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पर हमारे पास है nine x square plus six x plus five, इससे हमने परफेक्ट स्क्वायर बनाना है। तो कैसे, देखो ये है थ्री एक्स का whole square, two into three x into, यहाँ पे ये सिक्स एक्स है तो इसके लिए हम लिखेंगे वन और फिर हम लिख देंगे वन स्क्वायर। अब वन स्क्वायर हमने अपनी तरफ से यहाँ पे प्लस किया तो वो माइनस भी करना पड़ेगा ये। अब आप नोटिस करो कि ये तो ये है, ये वाला ये है, ये हमने अपनी तरफ से लगाया था लेकिन वो माइनस कर दिया है और ये फाइव एज इट इज़ आ गया है। अब इससे हुआ क्या कि यहाँ से लेके और यहाँ तक ये एक प्रॉपर परफेक्ट स्क्वायर बन गया है ये, और वन स्क्वायर माइनस क्या है, फाइव प्लस का है तो ये प्लस का फोर हो जाएगा। तो हमने इसको ऐसे कन्वर्ट कर लिया है, ये एक तरीका है इसको करने का, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। अब वापस इस क्वेश्चन पे आते हैं, तो हम लिखेंगे देयरफॉर जो आई है ये हो जाएगा इंटीग्रेशन वन अपॉन, और जो डिनोमिनेटर है उसकी जगह पे हम लिखेंगे three x plus one square plus four हो जाएगा टू स्क्वायर डी एक्स। देखो थ्री एक्स प्लस वन इसको टी पुट करेंगे तो three d x equals to हो गया डी टी और डी एक्स हो जाएगा one upon three d t. अब जो आई हो गया therefore I equals to one upon, ये तो है यहाँ पे टी स्क्वायर, ठीक है ना, यहाँ पर देखो ये टी स्क्वायर हो गया प्लस टू स्क्वायर, और जो डी एक्स है उसकी जगह पे हम क्या लिखेंगे, डी एक्स की जगह पे हमें क्या लिखना है, one upon three d t. तो वन अपॉन थ्री हम आगे लिख देते हैं और डी टी यहाँ पे आ गया। और अब आप क्लियरली देख सकते हैं हम यहाँ पर सीधे फॉर्मूला अप्लाई करेंगे तो ये है, ये हो जाएगा one upon a tan inverse x upon a. मैं फॉर्मूला आपको बता रहा हूँ, ये फॉर्मूला है तो इस तरह से, और ये हो जाएगा one upon six tan inverse x is three x plus one upon two, और ये हमारा आंसर आ चुका है। ओके, बाकी क्वेश्चंस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट चेक करें।